नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का study with gyan prakash में। उत्तर प्रदेश में जो भी प्रतियोगी परीक्षाएं होती हैं उसमें उत्तर प्रदेश पर आधारित बहुत सारे सामान्य ज्ञान के प्रश्न पूछे जाते हैं और ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। तो हम आपको संक्षिप्त रूप से उन सारे महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में बताएंगे जिनसे संबंधित प्रश्न प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। खासतौर से अगर बात करें तो Uttar Pradesh police constable, police sub inspector, U P triple S C, U P P C S इत्यादि की जो परीक्षाएं होने जा रही हैं, सभी परीक्षाओं के लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में कुल जो है अट्ठारह मंडल हैं और यहाँ पर जो मंडल हैं उनके नाम आप जान लीजिए। देखिए, इससे संबंधित सवाल सिर्फ यही पूछा जा सकता है कि उत्तर प्रदेश में कितने मंडल हैं और आपका आंसर होगा कि अट्ठारह। अब कौन कौन से मंडल हैं इनके बारे में जान लीजिए। देखिए, लखनऊ, कानपुर, मेरठ, फैज़ाबाद, अलीगढ़, आगरा, वाराणसी, गोरखपुर, देवीपाटन। देवीपाटन का मुख्यालय कहाँ पे है? गोंडा में है। बरेली, मुरादाबाद, इलाहाबाद, चित्रकूट धाम, क्या इसका मुख्यालय बांदा में है, और मिर्जापुर, आजमगढ़, बस्ती, झांसी और सहारनपुर। तो ये जो है अट्ठारह मंडल हो गए आपके उत्तर प्रदेश के। ठीक है, अब देखो कुछ ऐसे भी जिले हैं जिनका मुख्यालय उनके नाम से अलग है, जैसे कि अमेठी का गौरीगंज, संत कबीर नगर का खलीलाबाद, गौतम बुद्ध नगर का नोएडा, कौशाम्बी का मंझनपुर, अंबेडकर नगर का अकबरपुर, कुशीनगर का पडरौना, कानपुर देहात का अकबरपुर माती और सिद्धार्थनगर का नौगढ़, सोनभद्र का राबर्ट्सगंज, जालौन का मुख्यालय है उरई में और फर्रुखाबाद फर्रुखाबाद का जो मुख्यालय है वह फतेहगढ़ में है, संभल का मुख्यालय पवासा में है। तो ये वो जिले हैं जिनका मुख्यालय उनके नाम से भिन्न है थोड़ा। ठीक है, नगर निगम वाले कुल कितने नगर हैं? कभी कभी ये सवाल पूछा जाता है कि नगर निगम उत्तर प्रदेश में कितने नगर ऐसे हैं जहां पर नगर निगम है, तो आपका जवाब होगा कुल मिला के सोलह। और बेसिकली कभी कभी ये भी पूछ लिया जाता है कि निम्नलिखित में से किस जो है नगर में नगर निगम है, और चार नगरों के नाम दे दिए जाते हैं और एक नगर में नगर निगम होता है, उसकी पहचान आपको करनी होती है। तो इसमें देख लीजिए नगर निगम वाले नगर कौन कौन से हैं: लखनऊ, आगरा, कानपुर, इलाहाबाद, वाराणसी, मेरठ, गोरखपुर, बरेली, गाजियाबाद, अलीगढ़, मुरादाबाद, झांसी, सहारनपुर। फिरोजाबाद में बना था दो हज़ार पंद्रह में, अयोध्या दो हज़ार सत्रह से, और मथुरा और वृंदावन ये दो हज़ार सत्रह से। ठीक है, तो कुल मिला के कितने नगर हो गए? सोलह नगर हो गए जहाँ पर नगर निगम है। ओके, अब देखिए उत्तर प्रदेश का इतिहास के बारे में कुछ बात कर लेते हैं। सबसे पहले उत्तर प्रदेश का जो नाम था, जून अठारह सौ छत्तीस से उत्तर प्रदेश उत्तर पश्चिम प्रांत के नाम से जाना जाता था। उसके बाद फरवरी अठारह सौ छत्तीस से उत्तर पश्चिम प्रांत के नाम से जाना गया, लेकिन अठारह सौ सतहत्तर से आगरा एवं अवध का संयुक्त प्रांत के नाम से इसे पुकारा जाने लगा, ठीक है। और उन्नीस सौ सैंतीस से उत्तर प्रदेश का नाम था संयुक्त प्रांत। तो ये आप याद रखिएगा कि आपके उत्तर प्रदेश का पहले नाम क्या था, संयुक्त प्रांत। हालांकि उसके पहले कई नाम थे, लेकिन यहाँ पर सबसे ज़्यादा संदर्भित रहेगा संयुक्त प्रांत, जो कि उन्नीस सौ सैंतीस से था। चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से इसका नाम हो गया उत्तर प्रदेश, यानी कि उन्नीस सौ सैंतीस से लेके उन्नीस सौ पचास के बीच में उत्तर प्रदेश संयुक्त प्रांत के नाम से जाना जाता था। उन्नीस सौ पचास यानी कि चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से यह उत्तर प्रदेश के नाम से जाना जाता है। प्रदेश की राजधानी अठारह सौ छत्तीस से आगरा में थी। अठारह सौ अट्ठावन से जो है ये इलाहाबाद से मतलब ट्रांसफ़र हो गई, और उसके बाद उन्नीस सौ इक्कीस से लखनऊ था आंशिक रूप से, लेकिन उन्नीस सौ पैंतीस से लखनऊ जो है पूर्णतः राजधानी के रूप में प्रयोग की जा रही है। यानी कि जो उत्तर आपका उत्तर प्रदेश है इसका पूर्णतः जो राजधानी बन गई लखनऊ। उसके पहले उन्नीस सौ इक्कीस से उन्नीस सौ पैंतीस तक यह आंशिक रूप से थी। उसके पहले इलाहाबाद था और उसके पहले आगरा था। तो यहाँ पे राजधानी के बारे में थोड़ा जान लीजिए। अब देखिए, उत्तर प्रदेश नाम से राज्य का गठन किया गया था चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से। उसके पहले इसका नाम क्या था, संयुक्त प्रांत, ठीक है। तो चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास के बाद से संयुक्त प्रांत को उत्तर प्रदेश के नाम से जाना जाने लगा, ठीक है। और उसके बाद इसका पुनर्गठन किया गया था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को, और उसके बाद राज्य का विभाजन कर दिया गया। आपको पता ही होगा, नौ नवंबर दो हज़ार को तेरह जिलों को काटकर उत्तराखंड बनाया गया, ठीक है। उत्तराखंड कब बना था? नौ नवंबर दो हज़ार को। कभी कभी ये सवाल भी पूछा जाता है। तो तेरह जिलों को लेके जो उत्तराखंड था वो अलग हुआ था, ठीक है। राजकीय भाषा उन्नीस सौ सैंतालीस से हिंदी थी, लेकिन उन्नीस सौ नवासी से उर्दू भी राजकीय भाषा में प्रयोग होती है। यानी कि उत्तर प्रदेश की दो राजकीय भाषाएं हैं, हिंदी और उर्दू। राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस, इसको क्रौंच के नाम से भी जाना जाता है। राजकीय वृक्ष है आपका अशोक, राजकीय राजकीय पुष्प है पलास या टेसू, और इसकी घोषणा हुई थी चार जनवरी दो हज़ार ग्यारह से। राजकीय खेल है आपकी हॉकी, और राजकीय चिन्ह एक वृत्त में दो मछली। आपने देखा होगा जो पाठ्यपुस्तकें होती हैं यूपी बोर्ड की, उनके पीछे छपा रहता है, इसमें एक तीर धनुष होता है। यह चिन्ह उन्नीस सौ अड़तीस से जो है स्वीकृत हुआ है। कब से? ये चिन्ह जो था राज जो राजकीय चिन्ह है उत्तर प्रदेश का, वह उन्नीस सौ अड़तीस से प्रयोग में लाया जा रहा है। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें और भी जान लीजिए कि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र है एन सी आर। देखिए एन सी आर का फुल फॉर्म होता है नियर कैपिटल रीजन, ठीक है। तो वो रीजन जो कि राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली के आसपास है। तो उत्तर प्रदेश के कुछ ज़िले ऐसे हैं जिन्हें दिल्ली टेरिटरी के अंतर्गत माना जाता है, हालांकि उनका शासन उत्तर प्रदेश सरकार ही करती है, लेकिन फिर भी वो एन सी आर जोन के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो इस समय कुल मिला के सात ऐसे ज़िले हैं जो कि एन सी आर में आते हैं, जिसमें मेरठ है, गाज़ियाबाद है, गौतम बुद्ध नगर है, बुलंदशहर, हापुड़, बागपत और मुजफ्फरनगर। ये जो सात ज़िले ऐसे हैं जो कि एन सी आर में आते हैं, नियर कैपिटल रीजन में, ठीक है। और शामली, मथुरा, अलीगढ़, हाथरस और सहारनपुर, ये ज़िले ऐसे हैं जिन्हें कि एन सी आर में शामिल करने की बात की जा रही है, ठीक है। अब यहाँ पे एक बात और ध्यान रखिएगा कि उत्तर प्रदेश में एन आर आई दिवस कब मनाया जाता है, तो यह जनवरी में प्रतिवर्ष मनाया जाता है। और अप्रवासी भारतीयों की, यानी कि जो नॉन रेजिडेंट इंडियन है, एन आर आई हैं, उनको समस्याओं के लिए जो निवारण करने के लिए एक एन आर आई डिपार्टमेंट का गठन किया गया था अट्ठारह जुलाई दो हज़ार चौदह को, यानी कि उत्तर प्रदेश में अट्ठारह जुलाई दो हज़ार चौदह से एन आर आई डिपार्टमेंट काम कर रहा है। ओके, अब देखो यहाँ पे कुछ और भी चीज़ें हैं। उत्तर प्रदेश में मतदाताओं की संख्या जो है चौदह दशमलव एक दो करोड़ है। ये जनवरी दो हज़ार सत्रह में बात ये सामने निकल के आई थी। राज्य विधानमंडल द्विसदनात्मक है, विधानसभा और विधान परिषद, ठीक है। राज्य विधानसभा का गठन हुआ था जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस में। उन्नीस सौ सड़सठ तक विधानसभा सदस्यों की कुल संख्या थी चार सौ इकतीस। वर्तमान में विधानसभा सदस्यों की कुल संख्या कितनी है, तो ये चार सौ चार हो गया। तो ये देखो, ये जो चार सौ पच्चीस का आंकड़ा था ये उत्तराखंड के बनने से पहले तक था, ठीक है। और वर्तमान में जब उत्तराखंड का निर्माण हो गया तो उसके बाद ये संख्या आ गई है चार सौ चार पे, यानी कि वर्तमान में विधानसभा सदस्यों की संख्या कितनी हो गई, चार सौ चार हो गई। उत्तराखंड के पहले चार सौ पच्चीस थी और फिर चार सौ चार हो गई, यानी कि कुल मिला के इक्कीस जो विधानसभा सदस्य थे वो चले गए उत्तराखंड में। ओके, अब यहाँ पे देखो, इसमें जो चार सौ चार सदस्य हैं उसमें चार सौ तीन निर्वाचित होते हैं और एक जो होता है वो मनोनीत होता है एंग्लो इंडियन के रूप में। ओके, इनको राज्यपाल जो है वो मनोनीत करते हैं। पूर्वांचल, पश्चिमांचल, मध्यांचल व बुंदेलखंड, ये जो उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों के रूप में इन्हें खंड के रूप में बांट दिया गया है। तो पूर्वांचल में कुल एक सौ बासठ सीटें हैं, पश्चिमांचल में एक सौ उनचास, मध्यांचल में तिहत्तर और बुंदेलखंड में उन्नीस जो है विधानसभा की सीटें हैं। तो याद रखिएगा, सबसे अधिक जो है सीटें कहाँ पे हैं विधानसभा की, वो पूर्वांचल में है, फिर पश्चिमांचल में एक सौ उनचास है, मध्यांचल में तिहत्तर और बुंदेलखंड में जो है ये उन्नीस विधानसभा सीटें हैं, ठीक है।
पंद्रहवीं और सोलहवीं विधानसभा में महिला सदस्यों की संख्या, देखो पंद्रहवीं और सोलहवीं, वर्तमान में जो विधानसभा है ये सत्रहवीं विधानसभा है और इसके पहले जो थी विधानसभा यानी कि जो सोलहवीं थी उसमें अखिलेश सरकार थी और पंद्रहवीं में मायावती थी। तो पंद्रहवीं और सोलहवीं विधानसभा में महिला सदस्यों की संख्या कितनी थी? मायावती के समय में पंद्रहवीं विधानसभा थी और उसमें महिलाएं थी तेईस, ठीक है। और अखिलेश के समय में सोलहवीं विधानसभा थी, उसमें महिलाओं की संख्या थी पैंतीस। और वर्तमान में जब सत्रहवीं जो विधानसभा है चल रही है उसमें महिलाओं की संख्या है बयालीस, यानी कि अगर पंद्रहवीं, सोलहवीं और सत्रहवीं विधानसभा को आप देखें तो सर्वाधिक रूप से महिलाओं की संख्या सत्रहवीं विधानसभा में है योगी गवर्नमेंट में। इसमें जो है छत्तीस बीजेपी की हैं और छह जो है अन्य हैं और प्रतिशत हो गया सबसे अधिक दस दशमलव चार दो प्रतिशत, ठीक है। फरवरी मार्च दो हज़ार बारह में हुए सोलहवीं विधानसभा चुनाव में पार्टियों का प्रदर्शन, यानी वे ये मजबूत मतलब ये जरूरी नहीं होता है। और उसके बाद ये आ गया आपका फरवरी मार्च दो हज़ार सत्रह में चुनाव हुआ था सत्रहवीं विधानसभा का। बस इतना याद रखिएगा कि जो सोलहवीं विधानसभा थी इसके चुनाव हुए थे दो हज़ार बारह में और सत्रहवीं विधानसभा का चुनाव हुआ था दो हज़ार सत्रह में। और दो हज़ार सत्रह में तीन सौ पच्चीस कुल सीटें, जिसमें तीन सौ बारह भाजपा की थी, अन्य अपना दल जोड़ घटा के कुल मिला के तीन सौ पच्चीस सीटों के साथ जो है बीजेपी ने अपनी गवर्नमेंट बनाई है और योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री बने हैं। सर्वाधिक विधानसभा सीटें किस जिले में हैं जानते हैं आप? सर्वाधिक विधानसभा सीटों वाला जिला है आपका इलाहाबाद। और सबसे कम विधानसभा सीटें हैं आपकी, आप जान लीजिए, श्रावस्ती, महोबा और चित्रकूट में, यहाँ पर सिर्फ दो दो सीटें हैं। मतलब सबसे अधिक विधानसभा सीटों वाला जिला है इलाहाबाद और सबसे कम वाले में देखें तो तीन जिले आते हैं, श्रावस्ती आता है, महोबा आता है और चित्रकूट आता है, जिसमें मात्र दो दो सीटें हैं, यानी कुल मिला के इन तीन जिलों में मात्र छह सीटें हैं विधानसभा की, ठीक है। राज्य विधानसभा में आरक्षित सीटों की संख्या है कितनी? छियासी, जिसमें चौरासी एस सी हैं और दो एस टी हैं, ठीक है। तो राज्य विधानसभा के बारे में बात हो रही है यहाँ पे। अब आगे देखिए, विधान परिषद का गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ सैंतीस में, ठीक है। उन्नीस सौ सैंतीस में गठन हुआ था विधान परिषद का और ये उन्नीस सौ सैंतीस से अनवरत अब तक चल रहा है। तो उत्तराखंड के निर्माण से पहले नवंबर दो हज़ार तक विधान परिषद सदस्यों की कुल संख्या एक सौ आठ थी और वर्तमान में विधान परिषद के सदस्यों की संख्या हो गई है सौ, यानी कि आठ सदस्यों की संख्या विधान परिषद में कम होगी उत्तराखंड के निर्माण के बाद से नवंबर दो हज़ार के पश्चात, ठीक है। प्रदेश में लोकसभा सीटों की संख्या कुल मिला के वर्तमान में है अस्सी, ठीक है। प्रदेश में एस सी और एस टी के लिए आरक्षित लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है? तो याद रखिएगा कि एस सी के लिए तो सत्रह सीटें हैं, लेकिन एस टी के लिए उत्तर प्रदेश में कोई भी सीट सुरक्षित नहीं है। हालांकि चुनाव लड़ते हैं, चुनाव जीतते भी हैं, लेकिन सुरक्षित सीट नहीं है, ठीक है। तो एस सी के लिए सत्रह और एस टी के लिए शून्य सीटें सुरक्षित हैं।
मतदाताओं की संख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा और सबसे छोटा संसदीय क्षेत्र कौन सा है? तो सबसे बड़ा संसदीय क्षेत्र है गाजियाबाद और सबसे छोटा है बागपत, ठीक है। प्रदेश में राज्यसभा सीटों की संख्या कितनी है? इकतीस। राज्यसभा सीटों के बारे में उत्तर प्रदेश से कुल इकतीस लोगों का चयन होता है। अब यहाँ पे प्रथम बार राष्ट्रपति शासन कब लगा था? तो लगा था पच्चीस फरवरी उन्नीस सौ अड़सठ से पच्चीस फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर तक। ये पहली बार राष्ट्रपति शासन का कार्यकाल है जब उत्तर प्रदेश में पहली बार राष्ट्रपति शासन लगा था, उन्नीस सौ अड़सठ से लेकर उन्नीस सौ उनहत्तर तक, यानी कि लगभग एक साल तक चला था। पच्चीस फरवरी उन्नीस सौ अड़सठ से पच्चीस फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर तक उत्तर प्रदेश में पहली बार राष्ट्रपति शासन लागू हुआ, जो कि एक वर्ष चला। और अब तक कुल मिला के दस बार जो है राष्ट्रपति शासन उत्तर प्रदेश में लागू हो चुका है। और अंतिम बार कब ये लागू हुआ था? निकटतम यानी कि दसवीं बार ये जो है आठ मार्च दो हज़ार तीन से तीन मई दो हज़ार दो तक, सॉरी आठ मार्च दो हज़ार दो से तीन मई दो हज़ार दो तक, मतलब कुल मिला के अगर आप देखें तो लगभग दो महीने तक अंतिम बार राष्ट्रपति शासन रहा। कब? दो हज़ार दो में। दो हज़ार दो के बाद से उत्तर प्रदेश में कभी भी राष्ट्रपति शासन नहीं लगा। ओके, तो यहाँ पे देखिए कुछ चीज़ें और भी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा जान लीजिए कि जनगणना के समय छोटे बड़े नगरों की कुल संख्या है नौ सौ पंद्रह और जनगणना के समय वैधानिक नगरों की कुल संख्या रही छह सौ अड़तालीस। सर्वाधिक और सबसे कम वैधानिक नगरों वाले जिले हैं बदायूं में तेईस और श्रावस्ती में दो, ठीक है। राज्य में योजनाबद्ध नगर हैं तीन, नोएडा, ग्रेटर नोएडा और न्यू कानपुर सिटी, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए जिलों की संख्या, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार ये पूछा जाता है। तो जिलों की संख्या कुल है पचहत्तर, जिसमें तहसीलों की संख्या आती है तीन सौ इकतालीस। ये दो हज़ार सोलह का आंकड़ा है। और यहाँ पे संभागों यानी कि मंडलों की संख्या के बारे में आपको पता ही होगा, मैंने शुरू में बता दिया था कि मंडलों की संख्या है अट्ठारह, ठीक है। और इसमें सबसे छोटे संभाग यानी सबसे छोटे मंडल कौन से हैं, मंडल कौन से हैं? मिर्जापुर है, आजमगढ़ है, बस्ती, झांसी और सहारनपुर। इसमें मात्र तीन तीन जिले हैं। और सबसे बड़े मंडल हैं कानपुर, लखनऊ और मेरठ, जिसमें जो है छः छः जिले शामिल हैं, ठीक है। अच्छा, एक बात बताइएगा आप लोग कमेंट बॉक्स में कि आपका जिला किस मंडल में आता है, ठीक है, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो तहसीलों के बारे में मैंने आपको बता दिया कि तीन सौ इकतालीस तहसीलें हैं। नगर निकाय वाले कुल नगर हो गए छः सौ तिरपन और नगर निकाय यानी कि नगर निगम वाले सोलह। मैंने आपको बता दिया शुरू में ही कि सोलह नगर ऐसे हैं जिसमें नगर निगम है, ठीक है। और जिला पंचायतों की संख्या पचहत्तर है, ब्लॉकों की संख्या आठ सौ इक्यावन, क्षेत्र पंचायतें हैं कितनी, आठ सौ इक्यावन, ठीक है। ये उत्तर प्रदेश का दो हज़ार सोलह का आंकड़ा है।
और ग्राम पंचायतें हालांकि पूछा नहीं जाता है, लेकिन जान लीजिए कि दो हज़ार सोलह का आंकड़ा है उनसठ हज़ार तिहत्तर, ये ग्राम पंचायतों की संख्या है उनसठ हज़ार तिहत्तर। ओके, आबाद ग्राम है सत्तानवे हज़ार आठ सौ चौदह और कुल ग्राम हो गए यहाँ पर एक लाख छः हज़ार सात सौ चौहत्तर। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए कुछ न्यायालय व कारागार के बारे में जान लीजिए। न्यायिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र लखनऊ में है उन्नीस सौ छियासी से। उच्च न्यायालय लख इलाहाबाद में है, जिसका एक खंडपीठ लखनऊ में भी है। ठीक है, उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी सत्रह मार्च अठारह सौ छियासठ को। तो ये सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सत्रह मार्च अठारह सौ छियासठ को उच्च न्यायालय उत्तर प्रदेश हाईकोर्ट की स्थापना कब हुई थी? सत्रह मार्च अठारह सौ छियासठ को। तो उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की स्वीकृत संख्या कितनी है? एक सौ साठ है। और राज्य में उपभोक्ता संरक्षण आयोगों की स्वीकृत संख्या पाँच है। ठीक है, सी बी आई कोर्ट छः है, जिसमें चार लखनऊ में है, दो गाजियाबाद में है। पारिवारिक मामलों के लिए पारिवारिक न्यायालयों की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ चौरासी से। देखिए, जमींदारी उन्मूलन कानून उन्नीस सौ पचास जो था वो लागू हुआ था एक जुलाई उन्नीस सौ बावन से, ये सही रहेगा। ठीक है, जमींदारी उन्मूलन कानून कब आया था अस्तित्व में? उन्नीस सौ पचास में, और ये उत्तर प्रदेश में लागू कब हुआ था? एक जुलाई उन्नीस सौ बावन से। ओके, और कुल कुल श्रम न्यायालयों की संख्या है बीस, कुल कारागार हैं सड़सठ, जिला कारागारों की संख्या है सत्तावन, और प्रदेश में उप कारागारों की संख्या कितनी है? दो, एक महोबा में है और एक देवबंद में है। ठीक है, और अब देखो कुछ इंपॉर्टेंट नियुक्तियों के बारे में आप जान लीजिए, लेकिन उसके पहले ये भी जान लीजिए कि प्रदेश का जो पहला केंद्रीय कारागार था वो आगरा में अठारह सौ चौवालीस में बना था। ओके, तो राज्य के जो प्रथम मुख्यमंत्री थे उनका नाम था पंडित गोविंद बल्लभ पंत। ठीक है, एक अप्रैल उन्नीस सौ छियालीस से सत्ताईस दिसंबर उन्नीस सौ चौवन तक रहे, राज्य के पहले मुख्यमंत्री रहे कौन? पंडित गोविंद बल्लभ पंत। और राज्य के प्रथम उप मुख्यमंत्री के तौर पे थे चौधरी नारायण सिंह। राज्य एवं देश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री, यानी कि उत्तर प्रदेश के साथ साथ पूरे भारत के जितने भी प्रदेश हैं उनमें पहली बार कौन सी महिला मुख्यमंत्री बनी, तो नाम था उनका सुचेता कृपलानी। राज्य एवं देश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री का नाम सुचेता कृपलानी। हालांकि राज्य की दूसरी, यहाँ पे सिर्फ राज्य के बारे में बात हो रही है, सुचेता कृपलानी राज्य एवं देश दोनों के आधार पर प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी, लेकिन मायावती ये उत्तर प्रदेश की <clears throat> दूसरी महिला मुख्यमंत्री थी, तो ये आप याद रखिएगा। वर्तमान मुख्यमंत्री के बारे में आप जानते हैं, स्वतंत्रता के बाद कार्यकाल के रूप में बत्तीसवें व्यक्ति हैं और व्यक्ति के रूप में इक्कीसवें। ठीक है, यानी कि कार्यकाल के रूप में बत्तीसवें हैं और व्यक्तिगत रूप से अगर देखा जाए तो इक्कीसवें मुख्यमंत्री हैं। सबसे कम उम्र के मुख्यमंत्री चुने गए थे अखिलेश यादव और सबसे अधिक बार मुख्यमंत्री बनी है मायावती चार बार।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री व देश के प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह और विश्वनाथ प्रताप सिंह चुने गए। राज्य की पहली राज्यपाल कौन थी? श्रीमती सरोजिनी नायडू, ठीक है। और सर्वाधिक बार राज्यपाल कौन रहे? श्री मोहम्मद शफी कुरैशी व बी एल जोशी। इनका कार्यकाल दो दो बार रहा। ओके। और स्वतंत्रता के बाद प्रथम विधान परिषद सभापति कौन थे? श्री चंद्रभान, ठीक है। और विधानसभा के वर्तमान सभापति का नाम तो आपको पता ही होगा, श्री रमेश यादव। ये जो है ग्यारह मार्च दो हज़ार सोलह से हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए था। और देखिए यहाँ पर प्रथम लोकायुक्त जो उत्तर प्रदेश के थे वो थे विश्वम्भर दयाल। ये चौदह सितंबर उन्नीस सौ सतहत्तर से तेरह सितंबर उन्नीस सौ बयासी तक रहे। तो प्रथम लोकायुक्त कौन थे? इनका नाम था विश्वम्भर दयाल, इतना याद रखिएगा। सतहत्तर में इनकी पोस्टिंग हुई थी। और वर्तमान में जो सातवें लोकायुक्त हैं उनका नाम है श्री संजय मिश्र, ठीक है। और इनकी नियुक्ति हुई है इकतीस जनवरी दो हज़ार सोलह से। तो उत्तर प्रदेश के बारे में ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट थे जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए था। और आगे हम ऐसे वीडियो आपके लिए और भी लाते रहेंगे। अभी फ़िलहाल ये शुरुआत थी, इसलिए हमने आपको उत्तर प्रदेश के वर्तमान परिदृश्य से परिचित कराया। आगे के जो वीडियो होंगे वो करंट अफेयर के साथ साथ वर्तमान बजट और उत्तर प्रदेश की जनसंख्या दो हज़ार ग्यारह के निष्कर्षों पर भी आधारित होंगे। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा ताकि हमें हौसला मिल सके कि हम आपके लिए ऐसे जो है स्टफ लाते रहें, और साथ ही साथ इसे शेयर भी अवश्य कीजिएगा। थोड़े से व्यूज ज़्यादा आते हैं तो हमें मोटिवेशन ज़्यादा मिलती है फ्रेंड्स, तो इसे शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।